हाय फ्रेंड्स, तो इस वीडियो हम लोग ये पर्टिकुलर प्रोग्राम देखेंगे जो कि एक इजी लेवल का क्वेश्चन है एंड ये फिबोनाची सीरीज से थोड़ा इंस्पायर्ड है। तो फिबोनाची सीरीज में क्या होता था कि हम लास्ट टू टर्म्स को सम करके तीसरा टर्म हम निकालते थे। तो जब भी हमें कोई टर्म निकालना है तो हम प्रीवियस दो टर्म को सम करते थे। और इस क्वेश्चन में हमें क्या है कि हमें लास्ट तीन टर्म्स को सम करके नेक्स्ट टर्म निकालना है, राइट। तो लास्ट तीन के टर्म्स हमें दिए हुए हैं। जो टी ज़ीरो है वो ज़ीरो होगा, टी वन जो है वो वन है एंड टी टू भी वन ही है। तो अगर मुझे नेक्स्ट टर्म निकालना हो तो ये तीनों का सम करूँगा तो नेक्स्ट टर्म निकल जाएगा। तो अगर इसको मैं सम करता हूँ तो क्या आएगा, टू। अब मुझे फिर से नेक्स्ट टर्म निकालना हो तो ये लास्ट के तीन का सम करूँगा तो मुझे नेक्स्ट टर्म मिल जाएगा। तो दो एंड दो चार, तो ये हो जाएगा next term four and so on. यही प्रोसेस हम लोग फॉलो कर सकते हैं। अगर आप पहले एग्जांपल में देखो तो ये बोला है कि आप फोर्थ टर्म निकालो, राइट, और इसका आंसर भी फोर आए। तो आप रीज़न आप देख सकते हो कि जैसे ये टी ज़ीरो ले, T one, T two, T three, T four, तो फोर्थ टर्म क्या है, फोर आया। सो दैट्स द रीज़न यहाँ आंसर हमें फोर मिला। तो डायरेक्टली आप कोड करते हैं, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है। तो यहाँ पर एक एरे ले लेते हैं जिसमें हम लोग लास्ट के तीन टर्म्स को स्टोर करके रखेंगे। तो इनिशियली लास्ट के तीन टर्म्स क्या हैं, ज़ीरो वन वन। तो पहला है T zero, then T one and T two. It means कि अगर हमसे कोई टी टू से कम बोले तब तो हमारे पास ऑलरेडी आंसर है। और यहाँ पर हम लोग क्या कर देंगे, अगर एन दो या दो से छोटा है तो directly A R R of N को हम रिटर्न कर देंगे। अगर इससे बड़ा टर्म कंप्यूट करना है देन हम लोग क्या करेंगे, उसको कंप्यूट करना पड़ेगा। I इक्वल टू थ्री से चलेंगे and I less than equal to N number of terms तक एंड आई प्लस प्लस। तो जब भी हम नेक्स्ट टर्म बनाते हैं तो प्रीवियस तीन को ऐड करते हैं, राइट। तो यहाँ पर क्या हो गया, वो प्रीवियस तीन terms A R R of zero, then A R R of one and then A R R of two. तो जैसे इस केस में हम बोलें अगर नेक्स्ट टर्म हमें बनाना है तो ये लास्ट के तीन सम करेंगे और जो नेक्स्ट टर्म होगा वो, वो हो जाएगा टू, राइट। और फिर लास्ट के तीन टर्म हमें चेंज भी करने पड़ेंगे, तो इसकी वैल्यू यहाँ आ जाएगी एंड इसकी वैल्यू यहाँ आ जाएगी, राइट। तो वही प्रोसेस फॉलो करते हैं। पहला स्टेप हम लोग ने कर लिया, सम कर लिया। अब यहाँ पर करेंगे हम लोग A R R of zero equal to A R R of one, similarly A R R of one equal to A R R of two.
अब ए आर आर ऑफ टू में क्या होगा हमारा न्यूली कंप्यूटेड वैल्यू, तो A R R of two equal to temp. और जब इस लूप से हम लोग बाहर आएंगे हमारा आंसर कंप्यूट हो गया होगा, तो हम लोग रिटर्न कर देंगे ए आर आर ऑफ टू। तो I think we are sorted. अब रन करके देखते हैं। बढ़िया, सैम्पल टेस्ट केसेस एक्सेप्ट हो रहे फ्रेंड, सबमिट करते हैं। तो बहुत बढ़िया, ये सोल्यूशन हमारा एक्सेप्ट हो रहा है एंड हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन को बीट कर रहा है, मतलब हमारा सोल्यूशन ऑप्टिमाइज भी है। फ्रेंड्स मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को आप लाइक कर दें and thank you so much for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।